नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल में। यदि आप पाँच सालों से कर्ज का कष्ट झेलते झेलते परेशान हो गए हो, थक गए हो, तो डरना किस बात का। आज के वीडियो में हम आपको शनिवार के दिन किए जाने वाले छह उपाय बता रहे हैं, जिसे आप आजमाएंगे तो निश्चित ही आपको कर्ज से, धन की तंगी से, ग्रह पीड़ा से मुक्ति मिलेगी। जी हाँ दोस्तों,
जीवन की 90% समस्याओं का समाधान धन में छुपा होता है। यदि जीवन में कहीं से भी धन की आमद नजर नहीं आ रही हो और घर में दरिद्रता, कर्ज का दौर चल रहा हो, तो इस दरिद्रता को दूर करने के लिए निश्चित हो जाए, आपके धन के सारे रुके मार्ग खुलने लग जाएंगे। धन की तंगी कर्ज से बढ़कर कोई भी स्थिति नहीं होती। अगर आप कर्ज, धन की तंगी से परेशान हो, व्यापार नहीं चल रहा हो, तो आज का वीडियो आपके लिए है। आज के वीडियो में हम आपको नमक राई के प्रयोग से किए जाने वाले उपाय बता रहे हैं, जिससे कई लोग धनवान बन गए। नमक राई से आखिर कैसे धनवान बनते हैं, तो आइए जानते हैं नमक राई के छह अचूक टोटके, जिसके प्रयोग से आप निश्चित ही धनवान बन जाएंगे। माता लक्ष्मी को आपके घर आना ही पड़ेगा और धन वर्षा करनी ही पड़ेगी। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से अनुरोध करते हैं, यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहला उपाय, यदि आप धन की तंगी, बढ़ते कर्ज से परेशान हो, तो यह उपाय शनिवार के दिन जरूर करें। सवा सौ ग्राम काली राई और सवा सौ ग्राम साबुत नमक को मिक्स कर लें। बाद में इसको एक लोहे के पात्र में भरकर रात्रि को अपने सिरहाने रखकर सो जाएं। अगली सुबह इस सारी सामग्री को लोहे के पात्र समेत किसी सुनसान जगह पर चुपचाप रखकर आ जाएं। ऐसा माना जाता है इस उपाय से आपकी कर्ज समेत कई समस्याएं कुछ ही दिनों में समाप्त हो जाएगी। ये उपाय चार शनिवार तक करते रहें तो निश्चित ही धन की प्राप्ति होती है और घर में धन की आवक बनी रहती है। दूसरा है, तंत्र शास्त्र के अनुसार नमक का यह टोटका बहुत ही असरदार माना जाता है। इसके लिए नमक को कांच की प्याली में भरकर उसमें पांच लौंग रख दें और इसे घर में ऐसी जगह पर रख दें जिसे किसी की नजर ना पड़े। दो हफ्ते बाद इस नमक लौंग को बदलते रहें। पुरानी सामग्री को घर से बाहर कर दें। इस प्रयोग से घर में धन की बरकत होती है, धन की आवक बनी रहती है। तीसरा उपाय, यदि घर में आपस में झगड़ा कलह होता रहता हो परिवार में, चाहे सास बहू के झगड़े हो, पति पत्नी के झगड़े, भाई भाई में झगड़े हो रहे हो, तो ये उपाय सारे झगड़ों को शांत कर देगा। इसके लिए एक कांच के प्लेन गिलास में, प्लेन डिजाइन वाला गिलास नहीं होना चाहिए, प्लेन गिलास में सेंधा नमक भर के, डली वाला सेंधा नमक, डली वाला सेंधा नमक भर के ऐसे स्थान पर रख दें जिस पर घर के सारे सदस्यों की नज़र पड़ती रहे। इसे घर की नकारात्मक ऊर्जा खत्म होती है और कुछ ही दिनों में घर की हालत सुधर जाएगी।
चौथा उपाय, एक चम्मच राई, काली राई और एक चम्मच नमक को नहाने के पानी में डालकर स्नान करने से व्यक्ति का भाग्य प्रबल होता है। इस प्रयोग से सारे घर के सदस्यों को स्नान करना चाहिए। सप्ताह में एक बार स्नान करें तो बंद किस्मत के ताले खुलते हैं। पांचवा उपाय पांचवा उपाय बहुत ही महत्वपूर्ण है, ध्यान से सुनिए। एक कांच के प्लेन गिलास में, प्लेन गिलास लेना, डिजाइन वाला नहीं, डिजाइन नहीं होने चाहिए। एक कांच के प्लेन गिलास को लेकर उसमें पानी भर दें। बाद में उस पानी में एक चम्मच नमक डाल दें। बाद में उसे घर की दक्षिण पश्चिम दिशा यानी नैऋत्य कोण में रख दें और गिलास के पीछे एक लाल रंग का बल्ब जला दें। इस प्रयोग से निरंतर घर में धन की आवक होती रहेगी और धन बढ़ता जाएगा। घर के लोगों के धंधों में भी, काम धंधों में भी उन्नति होगी। सबसे अंतिम है छठा उपाय, शनिवार के दिन शाम के समय में पीपल के पत्ते में 10 ग्राम राई को लपेटकर काली डोरी से बांध दे। बाद में उसे घर के चारों तरफ चक्कर लगवाएं और सूर्य अस्त से पहले पहले किसी भी पीपल के पेड़ में रखकर या किसी डाली या तने पर, पीपल के डाली या तने पर उसे टांग कर आ जाएं। इस प्रयोग से घर में घर की नकारात्मक ऊर्जा, नजर दोष खत्म हो जाएंगे और घर के सारे सदस्यों की कार्य शक्ति का विकास होगा और भाग्य का साथ मिलेगा। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की जय।